ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तेईस अप्रेल शनिवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन कुम रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो कहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम्बराशी वालों के लिए शनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आपके लिए आज काम्याबी प्राप्त होनी की संभवना अच्छी बन रही है संतान पक्षशे संतुष्टी आज आपको प्राप्त हो सकती है समय के नुशार संतान का शयोग भी आज आपको प्राप्त हो सकता है संतान के कुरिया कलापो तथा घर परिवार की आवश्यक्ताओं पर आज आप घरे उतरने का प्रियास करें दोस्तो आपके संचार कौशल और संबंदों में विस्तार होगा और आप प्रकरती और जीवन से आज बहुत कुछ सीखेंगे दोस्तो आज आपके कुछ नए दोस्त भी बनेंगे आप भविश्य हेतू अनेको योजनाएं आज बनाएंगे जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और लंबे समय से अटकी हुई आपकी अनेको एक्छाओं की आज पूर्ती होगी जादूस्तो साथी साथ आज आपके लिए दूर की यात्राएं भी होंगी जो आपके लिए अतिलाबकारी सिद्ध होंगी और उनके दोरा आपको अच्छा धनलाब भी होगा और साथ इसाथ आपके मान सम्मान में भी विरद्धी होगी मल्टी लेशनल कमपनियों में कार रह करने वाले लोगों के लिए आज का समय बहुती अच्छा रहेगा आपकी अनेक महत्व कांचाओं के आज पूर्ण होने की संभावना है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो पड़ाई लिखाई से संबंदित आज आपको अच्छे सफलता प्राप्त हो सकती है भूमी वाहन इत्यादी का भी आज आपके लिए योग बन रहा है अपने जन्म पूजा करने के साथ साथ अपने आप पर भरोसा जादा करें दोस्तो राजनीतिक लाब प्राप्ति के भी दरश्टी से इस्थितियां आज काफी आपके लिए अनुकूल है साथ ही साथ संतान के प्रती आपका वहवार काफी अच्छा रहेगा और संतान की प्रगर्ती से आप काफी संतुष्ट होंगे विध्यारतियों को उनके पेड़नाओं में आज सफलता प्राप्त होगी और उन्होंने जिस दिन के लिए महनत की थी वे महनत कामियाब हो जाएगी साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवड़तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी एक्छा आपको सयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों मित्र भाई बंदू इत्यादी के साथ भेतर संबंद हो सकते हैं जिससे कामकाज के साथ साथ घर-परिवार में भी एक दूसरी के प्रती काफी अच्छी संभावना इत्थपन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तों किसी भी प्रकार के वित्ते निवेस के लिए आज बहुती सोच समझ कर आगे बढ़ें यदि इस छेत्र के जानकार या विसे सग्यों से सुजाव और सला लेकर ही कोई कारे करेंगे तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा दोस्तों आज का दिन आपके लिए किसी अंजान तनाव पूर्ण इस्थिती उत्पन कर सकता है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथी साथ आपको अपने करे छेत्र में थोड़ा ध्यान देनी के आवश रकता है क्योंकि आपके विरुद आज कोई सडियंत्र हो सकता है अत किसी को भी ऐसा मौका ना दें जिससे आपको कोई परिशानी उठानी पड़ें या दोस्तो ओफिस अत्वा कारयाले में अपने सेह कर्मियों पर भरोसा ना करें तो कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वह आपके भरोसे का नाजाय ये फायदा भी उठा सकते हैं और आपको चोरी चुपे नुकसान पहुचाने का भी प्रियास कर सकते हैं जिसके कारण ऑफिस में आपकी छवी को नुकसान उठाना पड़ सकता हैं सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आपका जीवन साथी आपको आपके प्रते कार में समर्थ हंदेगा और समय आने पर आपकी साहिता भी अवश्य करेगा इसके परणाम से रूप आपका वहवाईक जीवन काफी अच्छा रहेगा जीवन साती के साथ मदूर संबंद होने की भी संभावना बढ़ सकती है तथा आवश्यक्ता अनुसार हर जगा जीवन साती का आपको प्राप्त होगा इसलिए जीवन साती के साथ मदूर संबंद बनाए रखना आपके लिए बहतर हो सकता है दोस्तों साती साथ आपको यह बात का विध्यान रखना चाहिए कि प्यार और रिस्ते अपने पन इसने और प्यार से चलते हैं इसलिए किसी भी रिस्ते में अडियल रवया मत अपनाईए और हवा के रुको को देखते हुई कोई कारे कीजिए या दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है या दोस्तों इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवश्य केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुती सुव फलदाई रहेगा वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और आर्थिक इस्तिति काफी मजबूत रहेगी आज आपके लिए आस्मिक धनलाब के भी अनिको योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा जी हां दोस्तों आपको अपने कारों से आज अच्छा लाब भी होगा और आपके केरियर में आपकी इस्तिति काफी मजबूत होगी यदि आप किसी मित्र के साथ कोई वैपार कर रहे हैं तो इस दोरा आपको अधिक लाब मिल सकता है नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है विध्यार्कियों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों घर में के गिरहो पर ध्यान दें और साथिसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान शनिदेव जी को एक नीला फूल अरपित करें और साथि साथ भगवान शनिदेव के मंतर ओम शन शनेश चराए नमाहां मंतर का बहुती सच्यमन से बहुती स्रदभाव से 108 बार जाप अवश्य करें और साथि साथ अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तो ऐसा करने मातर से ही भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में प बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैशनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद